नमस्कार दोस्तों, रेडी टू Guide चैनल पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों बात करेंगे Pacl India limited की। आपके बहुत सारे कमेंट्स आए थे दोस्तों, तो कमेंट्स का जवाब मैं आज आपको देने वाला हूं। तो बात करेंगे दोस्तों, यहां पर 19 मिनट पहले पहला ही कमेंट्स है कि सर Pacl की कोई मेल आईडी जहां से हम सवाल कर सकें या फ़ोन वो चकदे नहीं है, एसएमएस आफ्टर नहीं, यानी कि फ़ोन उठाते नहीं हैं। और बात करते हैं दोस्तों कि ईमेल आईडी वगैरह को चाहिए फिर जो गेमिंग को, तो बिल्कुल मैं आपको सबसे पहले तो ये बता दूं कि मैंने जितनी भी Pacl की से रिलेटेड मेल आईडी हैं, फ़ोन नंबर हैं और ऐसी कोई भी डिटेल जो आपको चाहिए होगी दोस्तों, वो सारी की सारी इस चैनल पर प्रोवाइड करा रखी हैं। आप सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, जब आप हमारी किसी भी वीडियो को ओपन करते हैं, मानकर चलिए आप किसी भी वीडियो को देखते हैं जो भी आपके सामने है दोस्तों, इस तरीके से आपके सामने वीडियो आती हैं, तो आपको एक सिंपल सा काम करना है, आप वीडियो को प्ले करेंगे। जैसे ही आप वीडियो को प्ले करेंगे तो वीडियो आपके सामने कुछ इस तरीके से प्ले होगी और जैसे ही वीडियो प्ले होगी दोस्तों तो आप यहाँ पर आएंगे, आपके सामने देखने को मिलेगा सो मोर। वीडियो के नीचे ऑप्शन होता है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो आपके सामने इतनी सारी डिटेल आ जाती है। यहाँ पर आपको सेबी के Fax नंबर, टेलीफोन नंबर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर पी, Pacl जो कोड कमेटी है, लोढ़ा कमेटी है दोस्तों, उनका फ़ोन नंबर देखने को मिलेगा, उनका ईमेल आईडी देखने को मिलेगा। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको सेबी की ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर दोनों देखने को मिलेंगे। उसके बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको वेबसाइट देखने को मिलेगी, सेबी को फ़ोन नंबर देखने को मिलेगा और सपोर्ट ईमेल देखने को मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों मैंने दे रखी हैं। और अगर आप एसएमएस करना चाहते हैं, एसएमएस के माध्यम से आप कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो यहाँ पर एसएमएस है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो, आपको ये भी पूरी डिटेल यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। यानी कि Pacl और सेबी से संबंधित सारी डिटेल मैंने हर एक वीडियो में आप डाल रखी है। तो आप जितनी भी वीडियो को देखते हैं, जैसे ही आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर जाएंगे वहाँ पर आपको हमेशा पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी। तो अब दोस्तों आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। जो भी वीडियो आप देखते हैं आरटीजी की, यानी कि रेडी टू Guide चैनल की, उसके नीचे आपको सारा समाधान मिल जाता है। अब चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर कि नेक्स्ट कमेंट है कि डॉक्यूमेंट भेजने के एक महीने के अंदर बारह हज़ार पाँच सौ रुपये आ गए मेरे, लेकिन अगर न्यू आवेदन करना हो तो क्या करेंगे। देखिए बारह हज़ार पाँच सौ रुपये अभी आए हैं क्योंकि एक महीने पहले इन्होंने आवेदन करा था। तो दोस्तों ऐसे बहुत से इन्वेस्टर हैं, बहुत से निवेशक हैं ऐसे जो आवेदन करने के अगले ही दिन या कुछ दिन के बाद ही बोलने लगते हैं कि सर हमने अपने डॉक्यूमेंट भेज दिए, पैसे कब आएंगे, पैसे कब आएंगे। तो आप देख सकते हो दोस्तों आपके सामने सचिन रावत जी का कमेंट्स है कि लगभग इनको एक महीना हो सकता है, एक महीने से दो चार दिन ऊपर भी हो गए हों या कम रहे हों। ओवरऑल इन्होंने बोला कि लगभग एक महीने के अंदर इनके बारह हज़ार पाँच सौ आ गए हैं। तो ऐसे ही पैसे आएंगे, ज़रूरी नहीं है किसी को डेढ़ महीने भी लग सकता है, किसी को एक महीने से पहले भी आ सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपका जो फॉर्म है वो कितनी जल्दी पहुंचता है और उसके बाद सेबी कमेटी के हाथ में वो कितनी जल्दी जाता है। अभी अपनी पॉलिसी का बॉन्ड भेजा है तो आप थोड़ा इंतजार करिए। अब बात करते हैं कि न्यू आवेदन की, कि न्यू रजिस्ट्रेशन कब से होंगे। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ सेबी की तरफ से फिलहाल न्यू रजिस्ट्रेशन बंद कर रखे हैं। हो सकता है एक दो महीने के अंदर न्यू रजिस्ट्रेशन करने का कुछ प्रोसेस स्टार्ट हो जाए, पर इसके बारे में अभी कुछ ज़्यादा जानकारी निकल कर नहीं आई है और ना ही ऐसा कुछ बताया गया है। जब भी कोई जानकारी आएगी आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर दिया जाएगा। अब नेक्स्ट कमेंट यहाँ पर आता है कि सर मैसेज तो आया नहीं है, डॉक्यूमेंट भेजें या नहीं? बिल्कुल भी नहीं। अगर आपके पास एसएमएस नहीं आया है तो आपको डॉक्यूमेंट बिल्कुल भी नहीं भेजना है। हाँ, आप एक काम कर सकते हैं, आप sebi refund dot co dot in की वेबसाइट पर जाकर एक बार वहाँ पर ट्रैक करिएगा, अपनी पॉलिसी को चेक करिएगा कि वहाँ पर एसएमएस में क्या लिखा हुआ है। तो वहाँ पर अगर है कि आपका भेजा गया है एसएमएस तो आप तब भेज सकते हैं, अन्यथा अगर आपको एसएमएस नहीं मिला है तो आप कोई भी डॉक्यूमेंट किसी को नहीं भेजेंगे, क्योंकि अगर डॉक्यूमेंट आपने भेज दिया आपको पैसे भी नहीं मिल पाएंगे, डॉक्यूमेंट आपके गायब हो जाएंगे। अब चलिए बात करते हैं दोस्तों आगे। स्मिता टेली जी का कमेंट है कि हमारे ग्यारह हज़ार दो सौ बीस रुपये थे, सिर्फ पाँच हज़ार पाँच सौ निन्यानवे रुपये आए हैं, ऐसा क्यों हुआ है? तो देखिए ऐसी बहुत सारी वजह हो सकती हैं। अब जब आपके ग्यारह हज़ार दो सौ बीस थे, अब उस समय जब रिसिप्ट वगैरह लगाई थी, क्या प्रॉपर तरीके से आपकी रिसिप्ट लगी? कहीं बाय मिस्टेक ऐसा तो नहीं है कोई रिसिप्ट छूट गई हो? तो डिपेंड करता है आपकी पॉलिसी की जो रिसिप्ट थी क्या वो क्लियर दिख रही थी, ऐसा तो नहीं है कि उसमें कुछ दिख ही नहीं रहा हो। बहुत सारी ऐसी रिसिप्ट होती थी उस समय कि रिसिप्ट में मज़ा ही नहीं आता था, मतलब देख के ये लगता ही नहीं था कि इस पॉलिसी की है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर आपकी प्रॉपर रसीदें साफ-साफ अगर आपने अपलोड की हैं तो आपको पूरा पैसा मिलेगा, और इसी अगर आपकी रिसिप्ट में कोई लोचा है, समझ नहीं आ रही है, उस पर नंबर सही से नहीं दिख रहा है, तो वहाँ पर ये सारी समस्याएं आपके साथ हो सकती हैं। तो इसमें फ़िलहाल कुछ नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट कमेंट है कि सर हमारे पचास हज़ार की एफडी थी, सर अभी तक मोबाइल पर एसएमएस नहीं आया है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, ये जो एसएमएस देखने को मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ पंद्रह हज़ार तक निवेशकों को मिल रहा है, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये की जिनकी अमाउंट है अनन्या ब्लॉग जी, तो उन्हीं को पैसे मिल रहे हैं। अगर आपकी पचास हज़ार की एफडी है तो अभी आपको इंतजार करना पड़ेगा, जब आपको लगभग पचास हज़ार की रिफंड प्रक्रिया स्टार्ट होगी सेबी की तरफ से, उस समय आपको एसएमएस प्राप्त होगा। पचास हज़ार वाले किसी व्यक्ति को एसएमएस नहीं मिल रहा है। अब चलिए नेक्स्ट कमेंट की बात करेंगे। सर न्यू रजिस्ट्रेशन कब से होगा? मैंने अभी बताया है आपको, थोड़ा समय लगेगा और कितना समय लगेगा इसका भी कहा नहीं जा सकता है, पर अभी फिलहाल बंद है। नेक्स्ट कमेंट है कि कल्पतरू के बारे में बताएं, तो कल्पतरू के बारे में भी कोई जानकारी आपको जल्द ही देखने को मिलने वाली है। नेक्स्ट कमेंट करेंगे कि सर मेरे पास भी पंद्रह हज़ार तक का बॉन्ड है, कोई मैसेज नहीं आया है। तो कई समस्या है, हो सकता है लैंड अलॉटमेंट का आपका कोई इशू हो, हो सकता है कि अगर आप चेक करेंगे तो वहाँ पर क्या लिखा हुआ है, कोई और प्रॉब्लम हो सकती है, हो सकता है किसी भी प्रॉब्लम नहीं होने के बावजूद भी आपको एसएमएस नहीं मिला हो। तो इसका मतलब ये नहीं है कि सभी को एसएमएस मिल रहा है, सभी को नहीं मिल रहा है। ये जिनकी पॉलिसी प्रॉपर तरीके से सही है, एकदम एक्यूरेट है, उन्हीं को एसएमएस देखने को मिल रहा है और कोई मिस्टेक जो है आपकी पॉलिसी में नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट कमेंट है कि आप रोज़ बताए हैं कि पैसा मिल रहा है पाँच लाख बीस हज़ार की एफ डी नहीं मिला। देखिए मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि देखिए पैसे किसको मिल रहे हैं? रोज़ मिल रहे हैं, क्योंकि आपकी कितने की एफडी है? बीस हज़ार की है। अब रिफंड कितना मिल रहा है? अभी जो एक कंडीशन है कि भाई अभी पंद्रह हज़ार तक जिनके पैसे हैं सेबी उन्हीं को रिफंड कर रही है। आपके पैसे कितने हैं? बीस हज़ार हैं। तो पंद्रह हज़ार के बाद जब पंद्रह हज़ार वालों का नंबर ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद जब सेबी कहेगी कि अब हम रिफंड बीस हज़ार तक करेंगे, तब आपका नंबर आएगा। तो हो सकता है अभी साल छः महीने आपको वेट करना पड़ जाए। अभी सिर्फ पंद्रह हज़ार तक दिए जा रहे हैं, पंद्रह हज़ार से एक रुपया भी किसी का ऊपर है तो उसको पैसे फिलहाल देखने को नहीं मिल रहे हैं। नेक्स्ट कमेंट है कि सर ऑर्डर दिए को कॉपी मिलेगी सर? देखिए बिल्कुल भी नहीं, आ, कोई ऑर्डर की या कोई कॉपी नहीं मिलती है। नेक्स्ट कमेंट है कि मेरे पैसे आए हैं सर, इसके एसएमएस सात हज़ार सात सौ रुपये हैं। ठीक है, बिल्कुल जिनके भी सात हज़ार सात सौ रुपये आए हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका अत्री जी, और सभी निवेशक जिनके पैसे आ रहे हैं वो कृपया बताते रहें। नेक्स्ट कमेंट यहाँ पर है हरिओम जाटव जी का, कह रहे हैं कि सर मेरी साढ़े पाँच सौ रुपये की अगर बात करेंगे, इनका कमेंट है पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये की जो है इनकी लगभग बावन स्लिप है, तो इनके पैसे कब तक मिलेंगे? तो दोस्तों क्योंकि मैं बताता हूँ हरिओम जी, आपके अट्ठाईस हज़ार छः सौ रुपये बनते हैं, उस हिसाब से आपके पंद्रह हज़ार रुपये की जो रिफंड चल रही है आप उससे जो एक्स्ट्रा हो, यानी कि अभी अट्ठाईस हज़ार छः सौ हैं, तो अभी क्योंकि पंद्रह हज़ार का ही रिफंड चल रहा है, जब सेबी अट्ठाईस हज़ार या तीस हज़ार के आसपास का रिफंड करेगी तब आपको पैसे मिलेंगे। तो अभी आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। नेक्स्ट कमेंट है कि प्रयाग ग्रुप कंपनी के भी न्यूज़ दिया करो। बिल्कुल, देखिए मैं मैक्सिमम कोशिश करता हूँ सभी चिटफंड कंपनियों की न्यूज़ देने की, ऐसा नहीं है कि PACL की, मैक्सिमम कंपनियों की न्यूज़ देने की मैं पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। नेक्स्ट कमेंट है कि सर लैंड अलॉटमेंट यस वालों का क्या होगा? अभी लैंड अलॉटमेंट वालों का कोई भी समाधान नहीं हुआ है। सेबी ने कहा है कि हम विचार कर रहे हैं, जैसे ही कोई उनके समझ में आएगी, कोई बातचीत करते हैं या आगे क्या कुछ करना है, तभी आपको जानकारी दी जाएगी। फिलहाल लैंड अलॉटमेंट वालों को पैसा नहीं है, उनका पैसा होल्ड पर रखा गया है। नेक्स्ट कमेंट है कि सर नीलामी में कितने रुपए आए हैं जानकारी दीजिए, पैसा कहाँ पर जमा है। देखिए मैं आपको बताऊं, अगर नीलामी हो रही है किसी भी प्रॉपर्टी की तो आप ये मानकर चलिए जब सेबी सेबी किसी भी प्रॉपर्टी की नीलामी करती है PACL की, तो वो सारा पैसा कहाँ जाता है? वो जाता है लोढ़ा कमेटी के बैंक अकाउंट में। दोस्तों लोढ़ा कमेटी है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर नियुक्त कर रखा है और लोढ़ा कमेटी ही आप सबका पैसा दे रही है, तो लोढ़ा कमेटी के बैंक अकाउंट में जाता है। जब आपको ये पैसे मिलते हैं तो लोढ़ा कमेटी के बैंक अकाउंट से ही आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र किए जाते हैं। तो जितनी भी नीलामी हो, एक रुपये की हो या एक लाख की हो या एक करोड़ की हो, सारा पैसा वहीं पर जाता है और वहीं से आपको मिलता है। नेक्स्ट कमेंट है कि जो निवेशकों और नॉमिनी दोनों नहीं है इस दुनिया में, उसका क्या होगा? तो देखिए मैं आपको क्लियर बता दूं, अगर कोई व्यक्ति यानी कि कोई निवेशक है, कोई इन्वेस्टर्स है, उसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है, मृत्यु होने के बाद उसका कोई नॉमिनी है, या तो नॉमिनी है ही नहीं पॉलिसी में, या नॉमिनी है तो उसकी भी डेथ हो जाती है, तो उस कंडीशन में क्या होगा? तो देखिए इस कंडीशन में आपके बैंक में पैसे हों, आपके किसी कंपनी में पैसे हों, मैं सिर्फ पल्स की बात नहीं कर रहा हूँ कि आप PACL की बात कर रहे हो, किसी भी कंपनी में अगर आप अपनी पॉलिसी में नॉमिनी बनाते हैं, ठीक है, या कोई व्यक्ति अपनी पॉलिसी में नॉमिनी बनाता है, उस व्यक्ति की डेथ हो जाती है, उसके बाद उस नॉमिनी की भी डेथ हो जाती है, तो वो पैसा जो है गवर्नमेंट का माना जाता है और सरकारी पैसा हो जाता है। तो ऐसा ही यहाँ पर है, अगर किसी पॉलिसी में पॉलिसी धारक और नॉमिनी दोनों की डेथ हो जाती है तो ये पैसा किसी को नहीं मिलेगा, ये गवर्नमेंट का माना जाएगा। नेक्स्ट कमेंट है कि 2019 में प्रोसेस क्या कोई खबर है? तो ये 2019 की ही प्रोसेस चल रही है, उससे पहले वाली प्रोसेस चल रही है, तो सब प्रोसेस पुरानी है, क्योंकि पुरानी जो प्रोसेस थी जब वो प्रॉपर्टी बिकी उसके बाद ही निवेशकों को पैसा मिला। तो नेक्स्ट कमेंट है लैंड अलॉटमेंट वालों का, तो मैंने बताया कि अभी होल्ड पर है। हर ज़िले में एक ऑफिस PACL का खुलना चाहिए डॉक्यूमेंट लेकर। तो कोई ये मैंने इसलिए बोला था क्योंकि यहाँ पर जानकारी देखने को मिली थी कि यहाँ पर सेबी ने कहा था कि भाई जो निवेशक हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, तो उनके लिए अगर एक ऑफिस खुल जाता है तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो उसी के संबंध में जानकारी थी। आगे कोई ऑफिस खुलता है या नहीं खुलता है ये सेबी या सुप्रीम कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है। नेक्स्ट कमेंट है कि पंद्रह हज़ार की कैसे मिलेगा प्लीज़ बताएं। तो पंद्रह हज़ार कैसे मिलेगा, सबसे पहले देखिए नॉर्मल सी बात है, मैं आपको फिर से बताता हूँ। अगर आपकी पंद्रह हज़ार की पॉलिसी है या उससे कम की है, आपको सेबी की तरफ से एसएमएस देखने को मिला होगा कि आप अपना जो PACL का ओरिजिनल बॉन्ड है बताए गए पते पर भेजें। अगर एसएमएस मिला है तो आप भेज सकते हैं अपनी पॉलिसी का बॉन्ड, और अगर नहीं मिला है तो आप एक बार paclrefund dot co dot in पर जाकर वहाँ से ट्रेस करें, वहाँ पर देखें कि वास्तव में आपको एसएमएस मिला है या नहीं मिला है या कोई प्रॉब्लम है। अगर सब कुछ ओके है तो आपको पैसा मिल जाएगा, अन्यथा आपका पैसा होल्ड पर रखा जाएगा। तो दोस्तों आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।